डिस्कस करने जा रहा हूँ रिवेन्यू पर, ठीक है, आगम की बात मैं करने जा रहा हूँ, ठीक है। आगम की बात मैं क्या करने जा रहा हूँ, देखो एक उत्पादक का टारगेट क्या होता है, सदैव अपने आगम को अधिकतम करना होता है, अपने आय को अधिकतम करना होता है, ठीक है। एक प्रोड्यूसर को जैसे लागत को न्यूनतम करना होता है, वैसे ही एक प्रोड्यूसर को अपनी रेवेन्यू को मैक्सिमाइज करना होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उस आगम को, ठीक है, आगम आपका तीन प्रकार का होता है। पहला आपका टोटल रेवेन्यू होता है, दूसरा आपका एवरेज रेवेन्यू होता है और तीसरा आपका मार्जिनल रेवेन्यू होता है। ये तीन आगम होते हैं। तो इन तीन आगम में, ये तीनों आगम को एक उत्पादक अधिकतम करना चाहेगा। मान लीजिए उससे हम कहते हैं कि टोटल रेवेन्यू मैक्सिमाइजेशन का पॉइंट बताइए, तो सबसे पहले आप टोटल रेवेन्यू को क्या करोगे, प्रथम अवकलन करोगे और प्रथम अवकलन करने के बाद जितना आएगा इसके इक्वल टू आप जीरो रखोगे। इससे आपको उत्पादन का स्तर ज्ञात हो जाएगा, इससे आपको उत्पादन का स्तर ज्ञात हो जाएगा। अब जब आपका उत्पादन का स्तर ज्ञात हो गया तो इसका द्वितीय अवकलन करोगे, और जब द्वितीय अवकलन करोगे तो द्वितीय अवकलन का मान सदैव निगेटिव आना चाहिए, सदैव। मैंने आपको बोला ये चीज आप बहुत टेक्निकली देख लीजिएगा। रिवेन्यू में सदैव जो द्वितीय अवकलन का मान होता है वो निगेटिव आता है, तब एक्स की वैल्यू पर हम लोग मैक्सिमम भी रहते हैं, ठीक है। तो हमको ये पॉइंट याद रखना पड़ेगा, कभी भी टोटल रेवेन्यू में इसकी वैल्यू पॉजिटिव नहीं आ सकती है। अगर आती है तो आपका प्रश्न में गड़बड़ी है, उसको आपको चेक करना होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना होगा और इसके आधार पर ही आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना होगा, ठीक है। इसके आधार पर ही क्वेश्चन जब आप सॉल्व करेंगे तभी आएगा। चलो एक क्वेश्चन मैं देख लेता हूं। सपोज दैट एक उत्पादक का जो मांग फलन है, डिमांड फंक्शन है, एक उत्पादक का जो डिमांड फंक्शन है P equal to twelve minus four X है, ये डिमांड फंक्शन है। उत्पादन का वो स्तर ज्ञात कीजिए जहाँ पर, उत्पादन का वो स्तर ज्ञात कीजिए जहाँ पर कुल आगम अधिकतम हो।
जहाँ पर आपका टोटल रेवेन्यू मैक्सिमम हो उस लेवल को आपको कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो और क्या करता है उत्पादन का स्तर, साथ ही साथ टी आर का मान भी आपको बताना है। तो क्या करना है, सबसे पहले मुझे कुल आगम फलन को प्राप्त करना है। तो कुल आगम फलन टी आर बराबर पी इंटू एक्स होता है, हम जानते हैं, और पी क्या है, ट्वेल्व माइनस फोर एक्स और ब्रैकेट में एक्स। ठीक है, तो आपका हो जाएगा twelve x minus four x square, ये आपका कुल आगम फलन है। ठीक है, अब ये कुल आगम फलन है, अब इस पे आपको क्या कंडीशन लगाओगे, फॉर मैक्स एंड मिनी लगाओगे, मैक्सिमा और मिनिमा टेस्ट करोगे। तो इसके लिए प्रथम अवकलन आप करोगे, D T R upon D X करोगे, और चलो इसको क्या करोगे, तो 12 माइनस आठ एक्स इक्वल टू जीरो। प्रथम अवकलन के बाद आपको इक्वल टू जीरो रखना होगा। ठीक है, तो प्रथम अवकलन करने के बाद जो आएगा उसके इक्वल टू जीरो रखोगे तो इस तरह से आपको x का मान पता चल जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, x इक्वल टू आपका हो जाएगा कितना, x इक्वल टू हो जाएगा बारह बटे आठ हो जाएगा, और आपका चार दूनी आठ, चार तेई बारह, तो यानी वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, यानी x बराबर वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। ठीक है, x का मान एक दशमलव पाँच आ जाएगा। बट ये जो उत्पादन के स्तर होगा ये मैक्सिमाइज को दर्शा रहा है कि नहीं दर्शा रहा, ये प्रश्न बन जाता है। तो जब आपको ये प्रश्न बन जाता है कि ये मैक्सिमा कंडीशन को दर्शा रहा है या मैक्सिमा कंडीशन को नहीं दर्शा रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, इसका द्वितीय अवकलन करते हैं। तो D square T R upon D X square, तो जब हम इसका द्वितीय अवकलन करते हैं तो देखिए द्वितीय अवकलन का मान माइनस आठ आ जाता है, बारह का जीरो हो जाएगा और माइनस आठ एक्स में एक्स का मान वन हो जाएगा, इस प्रकार माइनस एट हो जाता। तो आप स्टेटमेंट क्या लिखोगे, क्योंकि द्वितीय अवकलन का मान माइनस आठ है, अतः x बराबर 1.5 पर कुल आगम अधिकतमीकरण होगा, अधिकतमीकरण होगा। तो ये आपका हो जाएगा। अब पूछा गया प्रश्न में कि कुल आगम का मान भी निकालिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो ये आपका उत्पादन का मान आया है, ये मान जो आया है, इसको कुल आगम फलन में आप रख दोगे। तो चलो रखते हैं। तो मैंने x बराबर 1.5 रख दिया, तो आपका हो जाएगा टी आर बराबर twelve into one point five Minus four one point five का स्क्वायर। अब चलो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं तो मुझे टोटल रेवेन्यू प्राप्त हो जाएगी। और इसको हम लोग जब कैलकुलेट करते हैं तो कैलकुलेट करने के लिए 12 को हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं 1.5 के साथ। तो जब 1.5 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाता है आपका 18 और इसमें 15 का स्क्वायर 1.5 का स्क्वायर करेंगे तो जब आप 1.5 का स्क्वायर करते हैं तो उसके परिणाम स्वरूप ये आ जाता है 2 पॉइंट आपका 4 इंटू टू पॉइंट टू फाइव आ जाता है। अब इसको हम लोग जब मल्टीप्लाई करते हैं 4 से तो मेरे पास 9 आ जाता है। तो 18 माइनस नाइन तो आपका 9 हो जाता है। तो ये कुल आगम होगा। तो इस तरह आप कुल आगम का मान निकालोगे। तो एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि उत्पादन का वो स्तर ज्ञात कीजिए जहां पर कुल आगम अधिकतमीकरण हो। आगम से ये पॉइंट याद रखिएगा कि आगम सदैव आपको अधिकतमीकरण करने की बात करेगा, चाहे वो एवरेज रेवेन्यू की बात कर रहा हो, चाहे वो मार्जिनल रेवेन्यू की बात कर रहा हो, चाहे वो टोटल रेवेन्यू की बात कर रहा हो। अगर टोटल रेवेन्यू है तो तुरंत टोटल रेवेन्यू को मैक्सिमाइज करेंगे। अगर एवरेज रेवेन्यू की बात कर रहा है तो एवरेज रेवेन्यू पहले फंक्शन हम जनरेट कर लेंगे, और एवरेज रेवेन्यू फंक्शन जनरेट करने के बाद फिर हम उसको मैक्सिमा और मिनिमा का क्या करेंगे, टेस्ट लगाएंगे। और इसी प्रकार मार्जिनल रेवेन्यू के साथ भी हम काम करेंगे। तो चलो कुछ प्रश्न आए, उन प्रश्नों को नोट कर लीजिए ताकि आपको प्रैक्टिस करने में आसानी रहे। तो क्वेश्चन आपका है, पहला क्वेश्चन मैं आपको साथ शेयर कर रहा हूँ। हाँ, total cost equal to ten plus plus नहीं, इसको माइनस करूंगा मैं। बुक्स में बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स होती हैं, ये थोड़ा सा ध्यान देना होगा। प्लस थ्री एक्स क्यूब, तो ये टोटल कॉस्ट फंक्शन है। एक्स का वो मान ज्ञात कीजिए जहां पर, जहां पर आपका, इसको एक्स टेन एक्स कर लेना, ठीक है, जहां पर ए वी सी आपके पास न्यूनतम हो तथा ए वी सी का मान भी बताइएगा, ए वी सी का मान भी बताइएगा कितना होता है। तो ये पहला क्वेश्चन था। चलिए दूसरा क्वेश्चन मैं रेवेन्यू से दे देता हूँ, क्योंकि दोनों टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं आपके साथ, तो मुझे लगता है कि आप लोग आसानी से इसको कवर कर सकते हो और बता भी सकते हो। इफ़ एक उत्पादक का जो मांग फलन है, डिमांड फंक्शन है, that is P equal to ninety minus X square है, या मैं इसको कर देता हूँ ऐसा आपका, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, नाइन्टी माइनस एक्स स्क्वायर है। उत्पादन का वो स्तर ज्ञात कीजिए उत्पादन का वो स्तर ज्ञात कीजिए जहाँ पर टी आर अधिकतम हो, टी आर अधिकतम हो, उत्पादन का वो स्तर आपको निकालना है, ठीक है। साथ ही साथ, साथ ही टी आर का मान भी ज्ञात कीजिए, मान भी ज्ञात कीजिएगा। तो ये दो प्रश्न मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इनको आपको सॉल्व करके ग्रुप में ही शेयर करना है, ठीक है, तो ताकि मुझे पता चले कि आपको प्रॉपर चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, ठीक है। तो आज हम लोग इतना है, कोई प्रश्न हो इससे संबंधित तो ज़रूर पूछना।